नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में दो स्टॉक्स का तो रिजल्ट डिस्कस करेंगे और TATA MOTORS का। ध्यान रखिएगा, TATA MOTORS के रिगार्डिंग एक और पॉजिटिव न्यूज़ आई है, काफ़ी शानदार न्यूज़ है। रेटिंग अपग्रेड हुई है उसकी और वो बहुत इंपॉर्टेंट होती है। रेटिंग अपग्रेड होने से इनको लोन कम रेट पे मिलते हैं और सारी चीज़ें एक तरह से पॉजिटिविटी की तरफ जाती है। तो सब डिस्कस करेंगे इसी एक वीडियो। सबसे पहले रिजल्ट डिस्कस कर लेते हैं जो कि खराब आया बहुत ज़्यादा। रेवेन्यू पिछले क्वार्टर के मुकाबले 105 करोड़ कम हुआ है, 632 करोड़ के मुकाबले सिर्फ 527 करोड़ रह गया है। प्रॉफिट था 22 करोड़ का, नुकसान हो गया है 69 करोड़ का, 400 परसेंट नुकसान हुआ है इक्यानवे करोड़। तो एक खराब रिजल्ट क्वार्टरली की अगर बात करें, अगर ईयरली भी बात करें पिछले साल का क्वार्टर फोर, इस साल का क्वार्टर फोर की, तो 12 करोड़ रेवेन्यू जरूर बढ़ा है बट प्रॉफिटेबिलिटी नहीं हुई है। 14 करोड़ के लॉस की जगह उनहत्तर करोड़ का लॉस हुआ है, तो ये करीबन करीबन 55 करोड़ का यहाँ नुकसान। नाम बात कर, बात कर रहा हूँ रैलिस इंडिया की। ढाई रुपये का dividend जरूर दिया है, एक सौ निन्यानवे रुपये का स्टॉक है, पर नज़र बनाए रखेगा, केयरफुल रहिएगा इस स्टॉक में इन्वेस्ट करने से पहले, प्लीज़ ध्यान दीजिएगा कल के दिन। दूसरा स्टॉक TATA का, क्वार्टर थ्री में पैंतीस सौ करोड़ का रेवेन्यू था जो छत्तीस सौ चौहत्तर करोड़ हो गया, डेढ़ सौ करोड़ का रेवेन्यू में ग्रोथ हुआ है। प्रॉफिटेबिलिटी में नुकसान हुआ है तीन सौ इक्यावन करोड़ के मुकाबले दो सौ अड़सठ करोड़ का, अस्सी करोड़ के करीब करीब का प्रॉफिटेबिलिटी नीचे गई है। बट हाँ, इससे कोई ज़्यादा प्रॉब्लम आती नहीं है, आप ध्यान रखिएगा। पिछले साल के सेम क्वार्टर से बात करें चौदह करोड़, चौदह परसेंट रेवेन्यू बढ़ा है चार सौ करोड़ के करीब। अगर प्रॉफिटेबिलिटी की बात करें तो इक्यावन करोड़ प्रॉफिटेबिलिटी है, तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर पिछले साल के मुकाबले अच्छा ही रिजल्ट आया है और साढ़े आठ रुपये का dividend भी दिया है। नाम है TATA कंज्यूमर प्रोडक्ट्स। स्टॉक पहले भाग चुका है तो नज़र बनाए रखिएगा कल के दिन क्या होता है मार्केट में। रिजल्ट ओके ओके, इसका रिजल्ट में कोई प्रॉब्लम नहीं है। रैलिस इंडिया का खराब रिजल्ट। एस एन पी ने अपग्रेड किया TATA MOTORS को, आउटलुक को बी बी कर दिया है। पहले उन्होंने 2022 में उसे बी बी माइनस दे रखी थी रेटिंग, तो ये अपग्रेड हुआ है TATA MOTORS के लिए, जो कि बहुत अच्छा होने वाला है लॉन्ग टर्म में इस स्टॉक के लिए। तो ध्यान रखिएगा, रिजल्ट भी बहुत जल्दी आएगा इस स्टॉक का भी, तो पॉजिटिव न्यूज है, तो प्लीज़ स्टडी करके इन्वेस्ट कीजिएगा, किसी के कहने पे नहीं। खबरें अच्छी आई हैं इस स्टॉक के रिगार्डिंग।